कि नमस्कार मैं हूं मदन राज और आप देख रहे हैं राज तेकनीच हमारे साथ जूट चुके हैं ललित बार्मा जो प्रदेश पर्मुक महासची उत्तर प्रदेश युवा मुर्चा शुल्दे भारती समाज पार्टी के बार्मा जी राज तेकनीच चैनल में आपका स्वा पार्टी किस मुद्दे पर किस लिजवान कर लिए देखे आपको में बताराना चाहूंगा कि जो सुहिल भारती समाज पार्टी है यह एक जमीनी पार्टी है ठीक है और धरातल के फ्राम करने वाले मात्य की पार्टी है जो भाविश्य में पुर्वांचल की जनाधार के ल हमारे निरटा जिरु मुद्धा है उनका सबसे पहली बात है कि ज़ाती कर जंगलना होनी ची जो हमारे निका पर अथनिक बद्दा है उसके बात करें तो अभी आपने दिखा होगा हाल फिलाग में मगीला हग की बात करते हैं. पच्रीघ लूंच अभी आप देखेंगी अधिकलांगों की हद की बात है राजभर जाथी को को एक अलग पहचान दिलाना पूरे भारत बस ने ये भी अपने अपने घरो महसूस कराने जो की मात्रेक हमारे माननी नेता उंपरकाश जी ने इस बात को संभव करके धर्टी पर दिखाया है ठीक है उसके बाद अभी देखु दिन पहले हमारे बड़े भीया राश्टी अभी पहले आपने देखा होगा कि हमारे आजंगर के सांसर माननी निरहुजी उन्होंने भी बात को रखा था कि भीयाक यादो रेजिमेंट का भी गठर होना चाहिए उससी तरीके से अब दिखिए जिनोंने इतिहास लिखा जिनोंने मुगलों को गाजर मूडियों की तरह काता हो जिनका हास ही रहा हो लगने और भिड़ने का तो उनका जिमेंट तो तो हम हंडेट पसंट बना चाहिए यह वह बहुत अच्छा मुद्दा हमारे परटे कि जो बोलना मैला की बात तो 18 सीट मुदा था एक भी मैला को टिकत नहीं मिला तो मैला कहां चलीगे उससे में कि देखें देखें अब इसी चीज को इसी चीज को सही तरीके से करने कि एहीं नेता जी जागे होए नो मैलाओं के ह्की बात कहरें कि लुट सकती है ना भर्मा जी माहिला तो मनले सिट भी लड सकती उसके दिए जरूट क्या है देखे जहां जानेता जी पो टार घंध मिल ता और जहां से टिकट मिलने के बार जहां से जीतने की संभावना जिस रख्ती की है उस हिसाफ से टिकट का बढ़रा हुए क्योंकि राइनिक आपने अब मुख्य उदेश होता है कि हम तो विजय हास के आप जीतने के बात कर रहा है तो विजय पी वाली भासा हो गए ना विजय पी वाला अइब द्या अपत्या हो गए जहां से जो जीतने का करें जब तक आप सफ्था मेरे नेता जी जो अपने जनाल बॉलने से ख़ीर पड़ करें मधन जी मधं जी फरक की बात तो उलक चीश होती है फरक पड़ता है कrick COMM करता करें एक राव बात में नहींतु प्रहला आप शितने की बात में इस हार waso यह पायती की बैष्टत होती है और बड़े समयदारी का काम होता है एक अनभवी लोग बैठ कर इसमें बात करते हैं हम अगर जिवा खेलें कि चले हार जाते तो क्या हो जाता है यह को हमारे इज्दास को इमत लगता है बार्व हाँ नहीं लोग सभा चुनाव आएगा तो इसमें उमीद रखाजाए कि सुबासबाग में महीलाइद रखाजाए जब नहीं जब नेता जी अब आपने महूं में रेली देखिये होगी महीलाओ के रेली चली थी किसना जयादा जन सलाब था वर समातर महिलाओ के तो तो याइसा है कि आपने हाउ सुनी होगी अब किसी आई गिंदी जब खंबा नोच्टी है ने अब महु के धर्ती पे नेता जी ने जो आगाज कराया महिलाओ का अलग मंच दिया था अगर आप देखेंगे तो समझ में आता है क्योंकि विपक्षी घवराय हुए बल्कु बॉखला गए तो कुछ ही बोल रहे हैं अब उनकी बातों के थोड़े हैं चलना है कि 200 रुपया औ कंबल आप देखें वहां पे तमाम मीडिया अले बाई गंदू पर आपने इसास इसवर लोगों ने जाच परती है इसी बात नहीं है इसमें कुछ निथ्या नहीं को जूत नहीं है आप एक महिला देख्ष राष्ट्य देख्ष आप जानते होंगे एक वह आरो लोगा था आप जान रहेंगे नहीं आपके रहिला महिला जोराष्ट्य देख्ष आप ना रादिका पटेल जी का है इसमें कुछ अब सब नहीं थे जानते हैं कि नहीं अच्छी तरीका से देखिए एडिटिंग का जमाना है अब इसको हम हांडेट परसंट प्रूपका के साब नहीं क करनेति अभी आप देखिए किसी चनाव प्रचार में दुनिया भर की नियुक्त वा जाका रहा है कोई निश्टीवारी के वाड में गा होगा है कोई सौननिगम के वाद में गा इसको आपका था आपको खाने के सामने राजी का पटेल जी बोलड़ रहे हो वाज इक हमसाभ अब कुछ दिन पहले आपके अदेख साब बोले थे कि स्युपाल सिंह यादो कहेंगे तुम्हें समझवादी से गडबन कर सकता हूं इसमें क्या आपको दिख रहा है कुछ कहेंगे अब स्युपाल सिंह यादो नेता जिससे कहें और वो गडबन कर सकते हैं तो मुझको यहां तक लगता है कि नेता जी ने जब पार्टी का गठन किया तो वो नेचले अस्तर पे जो नेचले पैदान पे लोगों उनके हिट के लिए और उनके हिट के लिए जो भी संभव प्रय जी एक समझवादी के नेता बयान दियते है कि 25 दिसंबर को सुभास्पा का बिले जागा बाजपा में देखे बयान तो तमान चल गए बयानों पर हम क्या बात करें तो ऐसे से आते हैं जैसे लगता है कि 20 साल का जो अंभव 20 साल के जो परिश्रम है वो मिट्टी में मिल जा कि साथ उनके पीछे खाते हैं उनको पीछे नहीं गिरने इस बात को बिल्कुल विश्वास को परते हैं पर आप देभी रहे होंगे कि एक-एक कदम नेताजी आगे ही बढ़े हैं जो आप बोल लाए थे कि राजगार रेजिमेंट वाली बात तो एलक्षिन को देखती हो ल लेकिन अगर सही तरीके से देखा जा जा जिस तरीके से लोग मांग अपने अपने जाख्यों का कर्ण है या तो आप सारी जाख्यों के जेह बहुतन हो आपने ज्रीव और ठाइए हृई देख ज़ू ? जिसकी लितनी संख्या उसका उतना है तो जब बीजेपी सरकार में थे उस्च में आपके अद्देख साथ तो वह सुने क्यों नहीं मांगे फिर बीजेपी की तरफ जा रहा है अभी तो मोका बोलना चाहिए ना जिए नहीं अभी जाज़ी तो आपने अपने मदन जी जी ने छोड़ा भी तो है अचोड़ने का कुछ न कुछ तो कारण होगा आप ये मान लीजे उस अप्ता भोगर मलाई खाने के लिए बीजेपी में नहीं गये था उन्हों अपने समाज की बात को रखनी के लिए वहां पर तुस्ता रखा था कही न कहीं कहीं का चुआ होग हमारा नेता में धूप में नेडी पर जमीन पर आपको बता दूने चीज बड़ी इंकरनली चीज माज आप शेयर करने जा रहा हूं आप किसी भी पूरे उस्तर प्रदेश में किसी भी विधान सभा को उठा कर देखने किसी भी रख्ती के साथ अगर चुछ गलत होता है वह बात कर रहा हूं छेपुट की हाइट और पीले गंशे के साथ वह वहां पर खड़ा हूने काम है कुछ भी रोधी आप लिखते हैं कि वह पे राजबर बड़े जातवालों के घर पर जाकर के के तो जरू काटते हैं लेकि किसी गरीब के घर नहीं जाते हैं इसमें सच्छा ह जबत कर दिये मां एक गरीब हूं सुनिये मेरे गर पे नहीं पर सव आप इसे इसके बाद सुनिये इसके बाद एक हमारे बगल में ही मुभार्ट व व जाते हैं किसी मांबले में बंद हो गया तो यह मिलने गया कोई किसी का इस्टीश्यंट हो जाता है जहूराबाग में उ हुआ हुआ हिए जमीन पर आकर अज करें। अधू पर देखिंट आध करें। हवा हवाई से नहीं होता है। हवा हवाई पचासी दिनकी पायटियां, जो हवाई हुआ हुआ है भी रोधी छह, जिस सतरीके से बात कर रहे हैं यह बे बुनियाधी बात करें। अगर कि बीजेबी से कट गोगा अदिए बोली बोली बुली बोली प्रवाज को टेकिए इस देदिए अपसे वदन यही कह रहा था कि इस लोग है जो आप वाई फैलार हैं समाज इतना नकारा नहीं समाज बहुत देखे समाज ही सत्ता मिलाता है समाज ही चिजों को बनाता औ समाज पहचाम चुका है कि हमारा आखरी और लास्ट जो निड़ा है वो प्रकास राजबर के रहे रहे आप उनको गुम्रा नहीं कर सकते हैं कुछ लोग तो भी बोलते हैं कि और भी राजबर तो कहीं कर गरीबों के घर जाते हैं लेकिन एक रुपया का योगदान देते हैं बस गय पाने पी अचल दिये आप तो नेता आपको पता है सब बिलकुल सही आपने बोला है और मैं आपको जो बात कह रहा हूं देगे तम बि कोई महिला आती है एक फोटो लेकर के और वो फोटो हमारी राजमती निसाथ जी लेके महिला मंस्की है आप उनसे भी कभी अगर नहीं पूछ देगा वो राजमती निसाथ के द्वारा वो फोटो नेता जी के हाथ में जाता है वो सहीयोग मात्र के लिए क्योंकि उनका कि नेता जी स्वहोग नहीं करते हैं यह सब तो यह सब बद्राम करने की मिठ्चाएं है और यह लोग पढ़के रात में पढ़ते हैं और सुभा आ करके बोलते हैं इनकी यह सिती है तो इनकी बातों तो हम लोग इसना गौर नहीं कभी लिए तो अजर चोड़िस में बीजी करता है और हम पूरे जितने विमारे पार्टी कर करता है और जितने अधिकारी बंदू है सभी लोग उसको सिवकार करें तो आने वाला समय में बीजेपी के साथ जाएंगे तो आप लोग को उम्मीद है कि समाज मानेगा कि नहीं आप सही लिए लिए क्योंकि उसी बीजेपी से दूरी बनाये थे देखिए दूरी बनाये थे तो किसमें किसी चीज को लेकर बनाये और आज नेता जी अगर दुबारा आगे बंदंच बात करते और होता भी है तो अपनी सर्तुम पर लखेंगे तो तलवा चार्टी और सथा भूगी नेता नहीं आप इस बात तो जानके बड़े अपने समाज की बाती की लेकर चलना है तो लोग यह भी बनाए कि वह भी राजवर मंतरी बनेंगे और अरुन राजवर एमेंसी बनेगा और बींद राजवर को लोग से बाचना मिलेगा बास काम बहत्तम ऑनेगें आप इस बात याजियु आप इस बात रिसमस कीजिए आखरी में क्या चाहेंगगा अपर माजी पुर वांचल की वारियन था कि समाज में एक ही चीज़ का को संदेश देना चाहता हूं कि Anyah पूर लाना pos SEC alpha हिए और सभी समाज के तो ऐसां में पूछे और तो इस पे काम ठीक है बर्मा जी आप राज तक ने चैनल पर आए इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद